मद्री प्रदेश के बैतूल में एक रामभक्त ने अनोखे धंसे सुरी रामचरित मानस लिखकर इतिहास रस दिया है बताने की बैतूल के ग्रामदेव गाउं निवासी केदार पटेर ने आठ साल में सुरीता रामचरित मानस लिख दी और इसके साथ ही उन्होंने इन्ही अक्षवरों को उप्यूग कर चुत्र भी बनाए है इसी कड़े में केदार पटेर ने बताया कि वर्स 1997 में दोस्ते से मिली प्रेरणा के बाद सीता राम लिखना सुरू किया और स्वैकड़ों पन्ने भर दिये साथ ये बाल में की रामायड भी महज 6 बर्स में लिखकर पूरी कर दी उन्होंने कहा कि जब भी उन्हें खेति किसानी से समयन मिलता वो लिखने बैठ जाते थे बगबान सुरी राम की इस अनूठी भक्ती सिब है गाउं ही नहीं बलकि जिले में भी राम भक्त के रूप में पहचानी जानी लगे हैं बैतोल से संबादाता राजेश की रिपॉर्ट हम सुरू से राम नाम लिखते थे 20-25 साल की उमर से राम नाम लिखते थे और बाद में अध्या से मंगवाय कागज उसमें राम नाम लिखने का अपर हो था तो वहां राम नाम की पेहंग थी वहां हम कागज भर-बर के भीजवाते थे कई पन्ने भीजवाय है तो इसी प्रणा मिली है फिर क्या दिया है फिर सोचा की कुछ नया किया जाए तो राम उसके एक्षनों पर राम नाम लिख के उसको दो मैने में लगवाग कंप्लेट कर लिए इसका थोड़ा सा ऐसा है कि कुछ प्रतिया बन जाए तो एक तो अध्या जी में बेच पूंचा दें और कुछ जैसे किसी को इंस्परेशन मेले उसके इसाब से वित्रण हो जाए है यहां एक हनुमाइन जी के मंदिर है के अरपानी में वहां रख दें दर्सन होता रहे लोगों को प्रेढ़ना ले प्रेढ़ना जरूरी है बाकी तो लिखना और वह अलग बात हो जाती है जैसे उन्होंने राम नाम लिखना किया और राम बैंक भी जाए होती है ऐसा आप ल यह बच्चे सब छोटे थे खेती भी समालते थे और राम नाम लिखना भी सूरूत था इनका मतलब कोई परेसानी नहीं हम लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं आई बगवान जी के शिक्रपर आई कि बच्चे सब लाइन से लग गए और बहुमें भी सब अच्छी है इसमें क कैसी तारीब करते हैं वो राम नाम के इस से बोलते हैं कि बहुत बड़ा काम किया इन लोगों ने आपको कैसा लगए हमको तो बहुत अच्छा लगए